हेलो एवरीवन सो मैं बहुत टाइम के बाद आप सबके लिए एक हॉल ऑफ फेम का interview लेके आई हूँ जिसमें आपको बहुत सारी चीज़ें जानने को मिलने वाली है। सो, आज हम जिनसे मिलने वाले हैं वो है Jhuma Singh जो कि West Bengal से बिलोंग करती है और उन्होंने ढाई साल में 1.7 लाख का बिजनेस किया है जो बहुत ही बड़ी बात है। सो, आप सब welcome करिए झूमा सिंह का। सो हे Jhuma Singh कैसे हो आप?
हाँ मैम अच्छी हो।
ओके
और मैम आपका क्या
यस बोलिए।
अ, मैम आप आप लोग सब कैसे हो?
यस हम भी बहुत ही अच्छे हैं। तो Jhuma Singh आप West Bengal से बिलोंग करते हो और पहले क्या आपने क्योंकि वहाँ पे ज्वेलरी ज़्यादा बनाई जाती है सो क्या आपने पहले कोई ज्वेलरी सीखा हुआ है या बनाती थी क्या था?
मैम पहले मैं आपसे और जितने लोग मेरे ये वीडियो देख रही है सबसे मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि मुझे थोड़ा सा एडजस्ट कर ले, क्योंकि मैं तो बंगाली हूँ, मुझे हिंदी आती नहीं। मैं आ, सर की वजह से बहुत सारी हिंदी सीखी है। सर ने जो बुक की आ, बुक पढ़ने की बात की थी तो वो भी करके, वो बुक पढ़ के भी मैंने बहुत इम्प्रूव किए हैं। तब भी बीच बीच में गलती हो जाती है, इसकी वजह से मैं पहले थोड़ा
तो पर Jhuma Singh आप बिल्कुल भी ऐसा टेंशन मत लीजिए क्योंकि आपकी हिंदी एकदम प्रॉपर हिंदी है। आपको सिर्फ हमेशा आपको ऐसा लगता है कि आप परफेक्ट हिंदी नहीं बोलती बट कोई बात नहीं आप जो बोलते हैं वो सब कुछ इजीली सबको समझ में आता है। ओके सो Jhuma Singh सबसे पहले हम बहुत सारी बातें आज करने वाले हैं ठीक है? सो, सबसे पहले क्योंकि लोग आपको नहीं जानते हैं तो सबसे पहले आप अपने बारे में बताइए। आप कहाँ से बिलोंग करते हैं कहाँ रह रहे हैं फैमिली में कौन है?
मैम हम जहाँ रहते हैं वो सब लोग जानते हैं, वो फेमस है क्योंकि वो Sundarban नाम की जो रॉयल बंगाल टाइगर होता है ना, उसके नाम से वो फेमस है।
हम्म। ओके।
तो वहाँ से मैं बिलोंग करती हूँ। तो ज्वेलरी की काम मुझे बहुत लेट आई। पहले मैं बहुत कोशिश की थी खुद को एस्टेब्लिश करने की, जैसे कि मैंने ट्यूशन किया, फिर उसके बाद स्कूल की पार्ट टाइम भी की, उसके बाद नर्सिंग की ट्रेनिंग ली, उसके बाद ब्यूटी पार्लर की भी ट्रेनिंग, लेकिन कुछ कुछ करके मुझे एस्टेब्लिश मुझे नहीं मिली, क्योंकि सब कुछ करने के लिए मुझे फैमिली और मेरे जो बच्चे हैं दो, सब कुछ छोड़ के बाहर जाने की, तो मुझे बाहर तो नहीं जानी थी।
ओके। ओके। हम्म।
मुझे मेरे फैमिली, मेरे हस्बैंड, मेरे ससुर ससुरी सबको संभालना था और संसार भी करना था और मुझे खुद को एस्टेब्लिश भी करना था। इसलिए वो सब कुछ छोड़ के आ, फिर सोचा ऐसा कुछ करे जो घर बैठ के कर सकते हैं। तो फिर मैं एक टीवी सीरियल टीवी शो थी और दीदी नंबर वन, तो वहां से ये ज्वेलरी की आइडिया मुझे मिली। फिर वहां से मैंने स्टार्ट।
ओके। ओके तो वो कैसे कैसे आपको ऐसे आइडिया आया?
वो उसकी
आपका आवाज ओके, फिर से बोलिए।
हाँ, दीदी वो जो सॉरी मैम, वो जो लाइव प्रोग्राम होता है ना टीवी सीरियल में, वहाँ पर ऐसा होता है एक दीदी आता है और उनकी वो लाइफ की स्ट्रगल की बात करती है, तो वहाँ से मुझे आइडिया मिले Handmade jewellery.
हम्म। ओके। Okay, okay.
Handmade jewellery का आइडिया मुझे वहाँ से मिली, फिर जाके मैं यूट्यूब सर्च किया और आपकी वीडियो मैंने देखी।
ओके, तो आपने मेरा ढाई साल पहले मेरा कोर्स ज्वाइन किया था।
एकदम मैम।
ओके, सो, अ, सबसे पहले ये बताइए, जैसे आप बोल रहे हैं कि घर से काम करना था, आपकी फैमिली को भी संभालना था, तो आपके कितने बच्चे हैं?
दो बच्चे।
ओके, सो आप बच्चों के साथ घर का काम भी आप खुद कर रहे हो, आप सब कुछ मैनेज कर रहे हो, तो मोस्टली वुमेन्स का ये क्वेश्चन रहता है कि आप ये सब कुछ कैसे मैनेज कर पा रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसा मानते हैं कि हम नहीं कर पाएंगे क्योंकि हमारे बच्चे छोटे हैं, मैं घर का पूरा काम करती हूँ, ये है वो है। सो आप कैसे मैनेज कर रहे हैं, आप कैसे अपना बिजनेस चला रहे हैं और इतना अच्छा रेवेन्यू तक पहुंच रहे हैं, कैसे?
मैम एक वक्त था जब मुझे भी लगता था ये कैसे पॉसिबल होगा, क्योंकि सिर्फ बच्चे और ये संसार नहीं, उसके अलावा बहुत कुछ काम होता है, क्योंकि वो उसके बिजनेस है, मेरे पति का बिजनेस है, और बिजनेस के पास पास दो चार दिन बाद बाद बहुत सारे लोग होते हैं जो हमारे घर में खाने के आते हैं, तो उन सारे लोग के लोगों के लिए मुझे भी खाना पकाना, उसको साफ करना, फिर बाहर कहीं भी काम होता तो वहां पर खाना दे के आना, ऐसा भी मुझे करना पड़ता है।
हम्म।
पहले पहले लगता था ये पॉसिबल नहीं है, फिर सर की क्लास अटेंड करते करते ये समझ में आ गया सब कुछ पॉसिबल होता है, कुछ भी इम्पॉसिबल नाम की चीज नहीं होती है, जो होती है वो सिर्फ मेंटालिटी नहीं होती है, सब कुछ हो जाता है। एक बार अगर, अगर हम ठान ले कि ये मुझे करना है तो प्रॉब्लम आएगी, सब कुछ के अंदर प्रॉब्लम जरूर आएगी, लेकिन हम ओवरकम कर पाएंगे अगर हम मन से ये ठान ले कि मुझे ये करना है। तो, तो मैंने जब से ये ठान लिया कि मुझे कुछ करना है, मैं एक बात मुझे हर वक्त सताता था, एक ही तो लाइफ है, दूसरी बार मैं मुझे मानुष जन्म नहीं मिले, तो एक लाइफ में मैंने किया क्या, मुझे बहुत कुछ देखना है, मुझे बहुत कुछ पानी है, तो उसके लिए तो इसी तरह पे बैठ बैठ के तो, तो नहीं होगा, किसी के ऊपर डिपेंड करके तो भी नहीं होगा, मेरे बच्चे सब देगी, ये मुझे बात सताती है, मुझे भी तो कुछ करना है, मेरे अंदर भी तो कुछ है, उसको तो उसको कुछ करके देखे मैं क्या कर सकती हूँ।
हम्म। हाँ।
तो इसके हर वक्त मुझे सताती थी। फिर मैंने कोशिश की हर वक्त सुबह से लेके रात की या ग्यारह बजे तक मैं मैं काम करती रहती हूँ। ऐसा वक्त आता है जब मेरे शरीर ने मुझसे हाथ जोड़ लेता है, अब मुझे छोड़ दे।
<laughs>
मैं उसको समझता था, मैं उसको बोलती थी तू मुझे पाँच साल तक मुझे टाइम दे, उसके बाद मैं तुझे टाइम दूँ।
वाह!
ऐसे करके मुझे माइंड सेट करना पड़ा मैम।
वाह! तो आई होप बहुत सारे लोगों ने ये बातें सुन के बहुत सारे लोगों को दिमाग में ऐसा हुआ होगा कि नहीं हम भी कर सकते हैं और डेफिनेटली कर सकते हैं।
बहुत
बस एक ज़रूरत होती है एक एक्शन लेने की, एक छोटा सा एक्शन लेने की, क्योंकि हमें बहुत सारी ऐसी गलतफहमियां होती हैं जो हम ट्राई करते हैं तो वो अपने आप दूर हो जाती है, जो कि झूमा सिंह ने करा है और इनकी एक जिद है कि मुझे करना है ये बिजनेस और अच्छा काम करना है। सो झूमा सिंह, आप बहुत सारी अच्छी ज्वेलरी बनाते हैं, ठीक है, जो आपके रेवेन्यू में दिख ही रहा है, ठीक है। तो आपने मेरा सिल्वर मेंबरशिप भी लिया है, अरे Diamond Membership लिया है, ठीक है, तो उसमें आपको क्या फ़र्क मिला? मतलब अ, जो हमारा नॉर्मल कोर्स है सिल्वर लेवल का, वो तो सब लोग ज्वाइन करते ही है, ठीक है, और आपने उसका भी अपर लेवल आपने ज्वाइन किया है, आप मेरे टॉप के स्टूडेंट हो, तो डायमंड में आपको क्या फ़र्क मिला और वो ज्वाइन करके आपके माइंड सेट में, आपके बिजनेस में क्या फ़र्क आएगा, क्या चेंजेस आया, वो आप सबको बताइए प्लीज़।
मैम अगर मैं Diamond Membership में नहीं ज्वाइन किया होता तो मेरे अंदर जो माइंड अभी है वो कभी भी बिल्ड नहीं, कभी नहीं होता।
हम्म।
पहले ऐसा होता, काम करती थी, फिर दो चार दिन बाद सब सब ऑटोमेटिकली लॉस हो जाती थी।
हम्म।
लगता था ये नहीं है, ये बिल्कुल गलत रास्ते पर आ गया। यहाँ पर बहुत सारी नॉलेज की ज़रूरत होती है, बहुत सारी पैसे की ज़रूरत होती है, बहुत जो अच्छी दिखती है, अच्छी काम करती है, जो जिसकी पर्सनालिटी है, जिसकी स्टाइल है, ये है वो है, वही इस लेवल पर, इस जगह पर आने की काबिल है। लेकिन मेरे जितने सारी नेगेटिव थिंकिंग थी ना मैं, मुझे सब कुछ दूर हो गए है इस Diamond Membership के में आने के बाद। अगर मुझे ये मैंने यहाँ पर नहीं आता तो मुझे शायद कभी भी मालूम नहीं होता ये इम्पॉसिबल नाम की कोई चीज नहीं होती, जो होती है वो नेगेटिव थिंकिंग की वजह से। मुझे यहाँ पर आके वो वो सारे सीखने को मिली मैम।
ओके, और आपने कभी सोचा था कि आपकी खुद की वेबसाइट होगी?
मैम खुद की वेबसाइट क्या, मैंने जब गोल्डन मेंबरशिप में थी ना, वहाँ पर जब सर की कोर्स थी, कोलाबोरेशन करनी पड़ेगी, वो करनी होगी, लाइव दिखाना पड़ेगी और कैमरा के सामने बोलने पड़ेगी, ये सब जब देखती थी ना, मुझे लगता है ये सब नहीं होगी।
हाँ।
बहुत सारे ऐसा अकाउंट मैंने देखा था जो फेस ना खाए हुई है, कुछ भी नहीं कही, किए थे, फिर भी उसकी बहुत ज़्यादा फॉलोअर्स है, उसकी बहुत अच्छी चल रही है। मैंने सोचा था वो उसकी चल रही तो मुझे भी हो जाएगी, मुझे ये कोलैबोरेशन और ये फेस दिखाना ये बिल्कुल नहीं हो।
हम्म।
तो एक वक्त था जब मैम, जब मुझे ये लगता था ये बहुत बड़ी इम्पॉसिबल वाली चीज़ है, लेकिन आज जब वो सब ओवरकम कर चुके हैं, मैंने एक के साथ कोलैबोरेशन कर चुके हैं, एक ऑफर आया है तो उन्होंने बोला है मुझे कोलैबोरेशन करेगी, सामने आके उन्होंने मुझे ऑफर दिया है मेरे साथ कोलैबोरेशन करेगी। मैंने उसको बोला कि मुझे और वक्त दो, मुझे मेरे वेबसाइट को और भी अच्छी तरह से सजाना है, फिर उसके बाद मैं आपसे कोलैबोरेशन करूँगी।
हम्म।
तो जब ये गोल्डन मेंबरशिप में था मैम, इसको ये चीज मुझे मेरे पास ऐसा और असंभव चीज था, तो वो आज जब मैं ओवरकम कर लिया हूँ तब मुझे लग रहा है ये मामूली सी चीज था, ऐसा मेंटेलिटी हो गई है वो।
हाँ।
आज सब कुछ लग रहा है बहुत आसान।
ओके। तो अ, जिनको जुमा सिंह की वेबसाइट के बारे में नहीं पता है, मैं आप सबके लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में जुमा सिंह की वेबसाइट की लिंक मैं दे रही हूँ, उसको क्लिक करके आप जुमा सिंह जी की वेबसाइट ज़रूर से विजिट करिए और देखिए, वहाँ से परचेज भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले एक और क्वेश्चन ज्वेलरी के बारे में कि आपने सबसे पहली सेलिंग कैसे करी?
मैम मैं पहले मैं मैंने सबसे बहुत बड़ी जो गलती थी, मैंने पहली फोकस इतना ज़्यादा सर की कोर्स के ऊपर नहीं किए थे। पहले अ, पहले मैंने सोचा था मैं लोकल में लोकल की ही दुकान में सेल करूँगी सेल करूँगी।
ओके। ओके, हाँ।
मार्केटिंग करके पता चला वहाँ दुकान में देने से मुझे बड़ा नहीं मिलने वाली।
हम्म।
तो फिर एक दिन मीशो से कॉल आया मैम, और मैं मीशो के मेरे पति के जीएसटी नंबर थे, उसकी बिजनेस है, तो मैं मेरे पति के जीएसटी नंबर था, उसी नंबर से मैंने मीशो से काम करना शुरू किया। जब से मैंने मीशो से काम करना शुरू किया तब से मैं सर से, सर की क्लास से, सर की सब कुछ से दूर होते गई। इसलिए मुझे इतना दिन लगा स्टैंड होने में।
हम्म।
जब मुझे पता चला मीशो से मुझे कुछ भी नहीं मिलने वाली, तब वहां से दूर होती रही और फिर सर के गोल्ड में गोल्ड लिया, फिर डायमंड लिया, फिर सर के नजदीक आने लगी।
हम्म। ओके, सो बेसिकली इनके कहना का मतलब ये है कि पहले ये मीशो पे सेल करना इन्होंने स्टार्ट कर दिया था। सो uh, उतना उस वजह से कोर्स में इतना ज़्यादा फोकस नहीं कर पा रही थी ये, और उसके बाद इन्होंने मीशो से थोड़ा दूरी बनाया क्योंकि मीशो में डायरेक्ट एक ड्रॉबैक ये होता है मीशो का कि आपको डायरेक्ट कोई कस्टमर आपको नहीं पहचानेगा कि मैंने किससे ज्वेलरी परचेज करी है, और वहाँ पे बहुत रिटर्न पार्सल और वो बहुत सारे इश्यू रहते हैं, ठीक है। और हम चाहते हैं कि हमारे सारे स्टूडेंट की एक ब्रांड हो, तो खुद की ब्रांड तभी बनेगी जब आप, आपको सब लोग जानेंगे आपके नाम से, आपके काम से।
तो हम वो चीज़ पे फोकस कर रहे हैं। और झुमा सिंह ने फिर मीशो पे आ, उसको छोड़ के फिर वापस हमारे कोर्स में आ गए और आगे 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 लेवल में जाते रहे। और अभी झुमा सिंह आपके सामने ही है, इतना अच्छा रेवेन्यू है उनका, साथ में अपनी खुद की वेबसाइट है, अपना ब्रांड नेम बना दिया है इन्होंने, जो बहुत बड़ी बात है। सो नाउ बहुत लोग जानना चाहेंगे कि आप कौन सी ज्वेलरी बनाते हो?
मतलब पहले ही मुझे सबकी तरह मुझे भी पता नहीं था कि ज्वेलरी के ऊपर के मुझे फोकस करना चाहिए।
हाँ।
तो पहले ही आइडिया जो मिली है मुझे मीशो से ही मिली है। मैंने बहुत सारे ज्वेलरी वहाँ पर भी लिस्टिंग किए थे, तो मुझे मिरर ज्वेलरी के ऊपर ही सिर्फ ऑर्डर आती थी।
हम्म।
सिर्फ मिरर ज्वेलरी के अलावा मैम मैम कुछ ज्वेलरी के ऊपर मुझे ऑर्डर नहीं मिलती थी। तब मुझे ऐसा लगा कि मिरर ज्वेलरी की डिमांड शायद मार्केट में बहुत ज़्यादा है, इसलिए मैं मिरर ज्वेलरी के ऊपर ही फोकस करना शुरू किया।
ओके।
मेरे पहले जो मेरे पहले जो मीशो पे ज्वेलरी थी वो ये थी मैम, मिरर की ये इस टाइप की ज्वेलरी।
ओके। ओके, सो ये टोटली आपने हाथ से बनाया हुआ है, जो मिरर के ऊपर वर्क किया है वो?
हाँ मैम, पूरी की पूरी मैं खुद ही कर,
नाइस। ओके, तो प्लीज सबको दिखाइए एक प्रॉपर तरीके से, मैं भी देखना चाहूंगी कि कितना अच्छा बनाया है आपने। वाह।
मैं पूरी दिख रही है।
हाँ, दिख रहा है अभी, बहुत ही अच्छा बनाया है आपने। नाइस। अभी ये कलर बहुत चल रहा है लोगों को, लाइट कलर्स और या नाइस नाइस। और आपकी स्टार्टिंग प्राइस क्या होती है ज्वेलरी की?
स्टार्टिंग अभी मैं डायमंड सॉरी वेबसाइट पे मैम।
हम्म। नहीं, नॉर्मली अगर मैं आपसे परचेज करती हूँ तो आपकी क्या स्टार्टिंग रेंज है, कितने रुपए से आपकी ज्वेलरी स्टार्ट होती है?
सर मैम डेढ़ सौ से स्टार्ट होती है।
ओके, डेढ़ सौ से। और सबसे महंगी ज्वेलरी आपकी कितने रुपए की है?
हाँ मैम अभी तक तो सबसे महंगे एक ही कॉम्बो पैक डाली है, कॉम्बो पैक एक या दो है वो हजार के आसपास है, जिसपे चौकर पटम इयरिंग मांगटिका सब कुछ है।
ओके। ओके, हजार रुपए में सब कुछ आ गया, मतलब दो नेकलेस आएंगे, एक शॉर्ट एक लॉन्ग, मांगटीका, इयररिंग्स।
हाँ हाँ।
नाइस, बहुत ही अच्छी बात है। और ये मिरर ज्वेलरी अभी चल रही है ज्यादा, क्योंकि लोग अभी हल्दी मेहंदी फंक्शन में अगर आप ध्यान से देखोगे तो अभी ट्रेंड चल रहा है कि लोग इस तरह की ज्वेलरी प्रीफर करते हैं। अच्छी ज्वेलरी होती है, लाइट वेट भी होती है और उससे कुछ हमारे स्किन पे इरिटेशन भी नहीं होता। तो डेफिनेटली आपको परचेज करना है या इनका कलेक्शन देखना है तो मैं फिर से बोल रही हूँ कि डिस्क्रिप्शन में मैं आप इनकी झुमा सिंह की वेबसाइट की लिंक मैं दे दे रही हूँ, उसको क्लिक करके आप उनकी वेबसाइट को विजिट करिए, परचेज कर सकते हैं, देख सकते हैं और इनको हेल्प कर सकते हैं। सो झुमा सिंह, अब आप अपनी कोई भी एक कस्टमर का कोई एक्सपीरियंस शेयर करिए जो आपको याद रह गया है, यादगार जो रह गया होगा वो, कि कोई एक स्पेशल कस्टमर आपका रहा होगा क्योंकि हर किसी बिज़नेस में पूरे बिज़नेस की जर्नी में एक कस्टमर तो आपको ऐसा मिलता ही है कि आपको वो अपनी लाइफ टाइम याद रहता है। वो अच्छा एक्सपीरियंस क्या है वो बताइए, अगर हुआ है तो?
हाँ मैम, ये आ, मैं पहले जब मेरे जितने सारे कस्टमर हैं सब तो इसको पर अभी तो, तो नहीं है। तो और मीशो पर एक, एक कस्टमर ने सजेस्ट किया था ये नया है, इसकी जो काम किया था वो बहुत अच्छे है, आप सब उससे परचेस कीजिए, ऐसा कुछ बोल के उन्होंने पोस्ट किया था। फिर इस ज्वेलरी के ऊपर मुझे बहुत, इस ज्वेलरी को मैम मैं एक सौ से डेढ़ सौ के ऊपर मैं सेल कर चुकी हूँ मैं मीशो पर।
ओ
पहले वो रिव्यू वो रिव्यू था वो जो मैम ने दिया था, एक दीदी ने दिया था कि ये बहुत अच्छा है, हैंडमेड है और उसको सभी हेल्प करो, इसकी बहुत अच्छी क्वालिटी है, तो ऐसा ऐसा कुछ करके उन्होंने बोला था। फिर मेरे ऑर्डर बहुत बढ़ गए।
ओके, तो वो एक यादगार रह गया कि अच्छा रिव्यू मिला था, सो बहुत ही अच्छी बात है। सो आपकी ज्वेलरी भी बहुत अच्छी है सच में। तो अब अ, ये सबको बताइए कि एक ऐसी कौन सी मिस्टेक आपने करी है जो सबको नहीं करनी चाहिए?
मैम मैं, मैं मेरे जो मिस्टेक था वो था, मैंने पहले सोच रहा था मैं खुद ही एक दुकान करूँ और मेरे जितने सारे कलेक्शन है वहां पर मैं सेल करूँगी।
ओके।
फिर मुझे धीमे धीमे पता चला कि ये मेरे जिस टाइप की ज्वेलरी है ये लोकेलिटी में चलने नहीं वाली है और लोकेलिटी तो बहुत छोटा सा एरिया है, तो वहां पर मुझे कितना कितना कस्टमर मिलेगा।
हम्म।
अगर हम पहले से ऑनलाइन के ऊपर फोकस करते, पहले दिन से, आज से ढाई साल पहले जब सर के कोर्स पे मैंने ज्वाइन किया था, तब तब से अगर मैं ऑनलाइन पर फोकस किया होता तो इतने दिन में मैं बहुत कुछ कर लेता।
हम्म।
कि लेकिन मैंने तीन चार साल पहले, तीन चार महीने पहले इंस्टाग्राम के अकाउंट खुले हैं, लेकिन सर की क्लास अटेंड हुई है ढाई साल पहले, लेकिन मैंने इंस्टाग्राम अकाउंट से तीन चार महीने पहले ही वो उसको ओपन किया था।
हम्म।
तो पहले अगर मैं पहले ये समझ जाता कि ऑनलाइन मार्केट क्या है, ऑनलाइन मार्केट की पावर क्या है, ये पहले से अगर मुझे मालूम चलता तो मैं पहले से ही फोकस इसके ऊपर ही करता।
ओ ओके।
मुझे पहली गलती वहां पर थी, पहली गलती वहां पर थी, पर जब मुझे समझ आया वो बहुत देर हो गया, लेकिन इतना भी देर नहीं हुआ है। मैं अब पूरी तरह से फोकस कर रही हूँ ऑनलाइन के ऊपर ही है।
ओके, सो सच में मैं आपको बता सकती हूँ कि आपने बहुत अच्छा ग्रोथ किया है। मतलब जो चीज़ हम बोलते हैं कोर्स में कि ये करिए, वो करिए, तो झुमा सिंह एक ऐसे इंसान है जो तुरंत करती है। सो वो एक भी एक चीज़ है, उस वजह से ये इतना जल्दी ग्रो कर रही है क्योंकि ये तुरंत एक्शन लेती है। तुरंत एक्शन अगर आप भी लेते हो, तुरंत आपको पता है कि ये चीज़ मुझे करनी है, यहाँ तक मुझे पहुँचना है, पर वो एक एक्शन नहीं लोगे तो वहाँ तक कैसे पहुँचोगे सब, ठीक है। तो एक एक्शन जो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वो झुमा सिंह लेती है, इस वजह से इन्होंने इतना अच्छा रेवेन्यू करा हुआ है। तो ना झुमा सिंह, अभी लास्ट टाइम में हम पहुँच चुके हैं आज के interview में, तो अब आप सबको बताइए कि क्या एक स्पेशल एडवाइस आप सबको देना चाहोगे, एक स्पेशल एडवाइस आपकी तरफ से।
मुझे ये बोलना है, ये हमारी जो ज्वेलरी की जो जर्नी है ये बहुत टफ है। ये इतना इजी नहीं है कि ये किसी किसी को दो चार दिन में, ये दो चार महीने में ही कुछ सब कुछ मिल जाए।
हम्म।
अगर वो उसको मिल जाता है तो उसको नसीब अच्छा है, उसकी भगवान ने उसके ऊपर हाथ बहुत जल्दी डाल दिया है इसकी। लेकिन मैम इसकी जर्नी बहुत होती है, टफ होती है, तो इसके लिए मेंटल प्रिपेयर हर वक्त रहना पड़ता है। मेंटालिटी को हर वक्त चार्ज करने की, सर की सर की बात बोलूँ तो इसको चार्ज करना पड़ता है। अगर हर वक्त इसको चार्ज नहीं किया जाए, मोटिवेट नहीं किया जाए, तो माइंड पूरी तरह से लॉस हो जाएगी और पूरी तरह से हम ये इसको छोड़ देंगे।
हम्म।
तो इसके लिए इसके लिए प्रॉपर प्रॉपर तरीके से अगर आपको मेंटर नहीं मिला, आप सोच रही हो कि मैं खुद ही कर लूंगी, मुझे पता है इंस्टाग्राम पर ये करना है, यूट्यूब पर ये करना है, यहाँ पर ये करना है, मुझे सब कुछ पता है। मुझे एक वक्त मुझे भी लगता था ये मैं ज्वेलरी बनाना तो बहुत इजी है, तो खुद ही बनाकर सेल कर लूंगी, लेकिन बीच में मुझे पता चला ज्वेलरी बनाना ही सब कुछ नहीं होता, इसके अलावा बहुत होता है।
हम्म।
आपकी आपकी जब फ्री वेबिनार होता है वहाँ पर मैं अपने पहले जब ऐड दिए थे जब मेरे पास एक ग्रुप है, ग्रुप के अंदर बहुत सारे लेडीज है, वहाँ पर सबने अपनी अपनी प्रॉब्लम डालते हैं, कोई ना कोई सोल्यूशन दे देते हैं। मुझे पहले वो बात बहुत अच्छी लग रही थी, फिर मैंने आपकी कोर्स में ज्वाइन की थी। मुझे मालूम था, मुझे ज्वेलरी बनाना मालूम था, लेकिन उस वजह से मैंने आपकी कोर्स पर ज्वाइन किया कि मुझे एक सपोर्ट चाहिए, मुझे बहुत कुछ नॉलेज चाहिए, मुझे बहुत जानना चाहिए, इसलिए मैंने आपकी कोर्स ज्वाइन किया।
हम्म।
फिर मुझे पता चला कि सिर्फ ज्वाइन करने से ही नहीं होगा, मेंटली को मेंटालिटी को हर वक्त चार्ज करने के लिए एक मेंटर की हर वक्त जरूरी होती है, उसकी साजिश की वो जो मुझे रास्ता दिखाएगी, जो यहाँ पर कि वहां से कहाँ जानी है, फिर क्या करनी है।
हम्म।
अगर ये प्रॉपर तरीके से हम अगर नहीं जाने तो वो मेरे साल मेरे जैसे दो साल लग गए या अढ़ाई साल लग गई लग गई, तो ऐसा हो सकता है। अगर सঠিक सही रास्ता और सही कुछ आगे हमें प्रोवाइड किए जाए तो हम हमें चलने की जो रास्ता होता है बहुत ईजी हो गया।
हम्म। ईज़ी होता है, हाँ। तो इसीलिए मैं हर मैं अपने फ्री मास्टर क्लास में भी बोलती हूँ कि एक गुरु होना बहुत ज़रूरी है अपनी लाइफ में, क्योंकि आप उनकी उंगली पकड़ के पूरा रास्ता तय करते हो और जल्दी पहुँचते हो जहाँ पहुँचना है। अगर अकेले जाते हो तो बहुत टाइम लगता है और अपनी एक लाइफ है, लिमिटेड टाइम होता है, तो अपने हाथ में है कि हमें क्या करना है, क्या चूज़ करना है, आपकी ज़िंदगी आपके हाथों में ही है, ठीक है? सो नाउ मैं फिर से एक बार रिपीट कर लेती हूँ कि आप सबको झूमा सिंह की ज्वेलरी परचेज करनी है, देखनी है, तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में झूमा सिंह की वेबसाइट की लिंक दे रही हूँ, उसको क्लिक करिए और उनकी वेबसाइट पर जाइए, विजिट करिए और देखिए इनका कलेक्शन और परचेज करिए। और मेरे फ्री मास्टर क्लास अगर आपको अटेंड करना है तो उसकी भी लिंक मैं दे रही हूँ, क्लिक करके आप रजिस्टर कर सकते हैं और लाइव में तो मिलेंगे ही हम लोग, ठीक है? So thank you so much Jhuma Singh, आपको मिलके बहुत ही अच्छा लगा और मैंने जैसे कि आपको बोला था कि बहुत टाइम के बाद मैं interview ले रही हूँ, तो सच में बहुत मजा आया। आई होप आपको भी बहुत मजा आया होगा। या ओके, या thank you so much Jhuma.
एकदम एकदम thank.
So चलिए हम मिलेंगे अभी लाइव क्लास में। So bye Jhuma.